हेलो फूडीज़, आज हम बनाने जा रहे हैं दम आलू। दम आलू दो तरह से बनाते हैं, एक पंजाबी स्टाइल और कश्मीरी। आज हम कश्मीरी स्टाइल बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं हमें दम आलू बनाने के लिए क्या क्या सामग्री चाहिए। आलू, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी, तेल, दही, लाल मिर्च, ये कश्मीरी लाल मिर्च लिया है हमने। सबसे पहले हम आलू को उबाल के छील लेंगे। छीलने के बाद हम इसे कांटे से छेद करेंगे इसके अंदर। ये हम छेद इसलिए कर रहे हैं ताकि आलू के अंदर नमक अच्छे से चले जाए पकाते टाइम और अच्छे से पक जाए। ये हमने छोटे आलू लिए, दम आलू में छोटे आलू ही यूज़ होते हैं। इसी तरह हम सारे आलू में छेद कर देंगे कांटे से। अब हम लाल मिर्च लेंगे। लाल मिर्च ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इसे तोड़कर इसके अंदर से सारा बीज निकाल देंगे। यह हम बीज इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि हमें ज़्यादा मिर्च वाली सब्ज़ी नहीं चाहिए, सिर्फ हमें फ्लेवर और टेस्ट चाहिए। हमने सारे बीज निकाल दिए हैं। ये बीज आप चिली फ्लेक्स जैसे यूज़ कर सकते हैं पैन में फ्राई करके पास्ता और पिज़्ज़ा के ऊपर। इस मिर्च में हम पानी डाल देंगे और इसे फूलने रख देंगे पाँच से दस मिनट तक, ताकि ये अच्छे से पिस जाए। अब हम मसाला तैयार करेंगे दम आलू का। मसाले के लिए हमने लिया है धनिया, सौंफ, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, जावित्री, स्टार एनिस और आपके पास जो भी गरम मसाले में है वो आप ले लीजिए, दालचीनी, जीरा, काले मिर्च। तो ये रहे हमारे खड़े मसाले। आपने ये सुना ही होगा कि अगर मसाले को पैन में फ्राई करके गरम करके इसे भून लेंगे अच्छी तरह से तो इसका टेस्ट और खुशबू और ज़्यादा निखर के आएगी। तो हम इसे पैन में अच्छे से भून लेंगे। भुने हुए खड़े मसाले को हम मिक्सर में डालेंगे और इसे पीस देंगे।
देखिए मसाला पिस चुका है। ये हमारा दम आलू का मसाला है। अब हमने जो भिगो के रखा था मिर्च को, उसे हम पानी के साथ ही पीस लेंगे। मिर्च पिस चुका है। अब हम दही लेंगे एक कटोरे में। दही को अच्छे से फेंट लीजिए, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। इसे अच्छे से चलाते हुए फेंट लीजिए। अब हमने जो लाल मिर्च पीसा था वो हम इसके अंदर डालेंगे। देखिए इतना अच्छा टेक्सचर है लाल मिर्च का। ये हम इसमें डाल के अच्छी तरह से मिला लेंगे इसे। इसे चलाते हुए मिलाते रहिए क्योंकि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। अब हमने जो मसाला तैयार किया था वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए हमारा दही और मसाले का पेस्ट बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब हम दम आलू बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें हम तेल डालेंगे। तेल थोड़ा गर्म हो जाए उसके बाद हम आलू जो हमने उबाल के रखे थे वो इसके अंदर डालेंगे और फ्राई करेंगे। सारे आलू को आप कढ़ाई में डाल दीजिए और इसे फ्राई कीजिए। इसे हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। इसे तब तक पकाइए जब तक इसमें हल्का सा परत ना आ जाए, इसके ऊपर एक लेयर ना बन जाए आलू के ऊपर फ्राई होने के बाद। देखिए मैं अब आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये अभी नहीं पका है क्योंकि ये अभी गोल्डन ब्राउन नहीं हुआ है। दम आलू बनाते हुए आप ये ज़रूर ध्यान रखिए कि आप ज़्यादा बड़े आलू ना लीजिए, छोटे आलू लीजिए ताकि वो अच्छे से पक जाए, फ्राई हो जाए, उसके अंदर नमक चले जाए। जब आप सब्जी पकाए तो उसमें मसाला अच्छे से चले जाए।
इसी तरह चलाते हुए फ्राई कीजिए आलू को। देखिए इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, एक लेयर बन चुका है इसके ऊपर। अब हम सारे आलू को निकाल देंगे प्लेट में। हमारा आलू उबल चुका है, आलू फ्राई हो चुका है, सारे मसाले तैयार हो चुके हैं। अब हम सब्जी बनाना स्टार्ट करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो जाए फिर इसमें हम हींग डालेंगे। दम आलू में हींग डालना बहुत ज़रूरी है, इससे टेस्ट और निखर के आएगा। हींग डालने के बाद इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच, क्योंकि हम ये kashmiri dum aloo बना रहे हैं तो आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ करिए। और हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। जो हमने दही मसाले का पेस्ट तैयार किया था वो इसके अंदर डाल देंगे अब हम, और इसे चलाते हुए अच्छी तरह से पकाएंगे। जैसे ही आप दही का पेस्ट डाल देंगे उसके बाद हाथ चलाना शुरू कर दीजिए। आपको हाथ चलाना बिल्कुल भी नहीं रोकना। इसे अच्छे से चलाते हुए पकाइए, मिक्स करिए। थोड़ी देर में इसमें उबाल आ जाएगा। उबाल आने के बाद इसमें हमने जो आलू फ्राई करके रखे थे वो इसके अंदर डालेंगे। दम आलू को आप लो टू मीडियम फ्लेम में पकाइए ताकि इसमें नमक और मसाला अच्छी तरह से चले जाए। क्योंकि हमने आलू में पहले से ही छेद कर दिया था कांटे से, तो इसमें आसानी से मसाला और नमक चला जाएगा। इसे आप करीब दस से पंद्रह मिनट तक पकाइए। देखिए दस पंद्रह मिनट बाद इसमें तेल ऊपर ऊपर आ गया है।
आलू में अच्छे से मसाला चला गया है और ये ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है। हमारा कश्मीरी दम आलू बनके बिल्कुल तैयार है। देखिए इतना अच्छा टेक्सचर आ रहा है इसके ऊपर। अब आप इसे सर्विंग प्लेट में निकालिए और सर्व कीजिए। तो लग रहा है ना कितना स्वादिष्ट दम आलू। यकीन मानिए ये खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। दम आलू को आप नान, पराठे और पुलाव के साथ सर्व कीजिए, ये आपको बहुत पसंद आएंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इस रेसिपी से जुड़े कोई भी सवाल आपके मन में हो तो कमेंट में ज़रूर बताइए।